हरिओम, आप लोगों का MAYA GRAPHICS में फिर से स्वागत करते हुए आज मैं आप लोगों को एक glass का डिज़ाइन कैसे क्रिएट करना है उसके बारे में बता रहा हूँ। सो पहले क्या है, एक ऐसे एक ओवल शेप ले लेता हूँ। ऐसे एक ओवल शेप लेना है, लेके इसमें बीच में ऐसे और एक, एक ओवल शेप लेता हूँ। ऐसे लेके आप क्या करो, इसको इन दोनों को सिलेक्ट करना है। पहले इसको सिलेक्ट करो, शिफ्ट के साथ इसको क्लिक करना है, तो दोनों सिलेक्ट हो गया। अभी सी बोलता हूँ, सी बोलता हूँ तो विड्थ में सेंटर हो गया। अभी समझो ऐसे सरकाता हूँ, दोनों को सेलेक्ट करके सी बोलता हूँ तो क्या है, बीच में सेंटर हो जाता है। इसको कंट्रोल के साथ क्या है, ऐसे ऊपर लेता हूँ। कंट्रोल के साथ लेने से क्या होता है, स्ट्रेट में आता है वो। ये दोनों तरफ ऐसे बाइसेक्ट होना चाहिए, उस तरह आपको थोड़ा बड़ा कर लेना है। अभी देखो कंट्रोल के साथ लेता हूँ तो अभी क्या है, दोनों तरफ थोड़ा बाहर आया हुआ है। सो इन अभी ये जो ये सर्कल है, ओवल शेप है, इसको सिलेक्टेड है। शिफ्ट के साथ इसको सिलेक्ट करके आप क्या करो, अभी ट्रिम बोलता हूँ। ट्रिम बोलने से क्या हो गया, ये कट हो गया। अभी देखो दोनों तरफ ऐसे बाइसेक्ट हुआ है। इसको अंडू कर लेता हूँ। अभी इसके ऊपर आप क्या करो, माउस राइट क्लिक करो, राइट क्लिक करके ब्रेक करो पार्ट बोलो तो ब्रेक हो गया, अलग अलग हो गए ये। सो इसको अभी डिलीट कर देता हूँ। अभी इसमें आपको क्या करना है, कंट्रोल के साथ और एक ऐसे आप इसे नीचे ले लो। नीचे लेने के बाद अभी देखो इन सबको सिलेक्ट करके थोड़ा इस तरफ लेता हूँ। अभी ये जो पोर्शन है, ये जो नीचे कर्व है, इससे थोड़ा ये ऊपर आना चाहिए। ये जो ओवल आया है इधर ऊपर की तरफ थोड़ा दिखना चाहिए, उस तरह आपको लेना है। अभी इसका विड्थ और थोड़ा ऐसे शिफ्ट के साथ ऐसे बड़ा करता हूँ तो इधर थोड़ा डिस्टेंस रखता हूँ मैं, क्यों बोले तो वो glass का थिकनेस जैसा लगना चाहिए, इसलिए ये थोड़ा डिस्टेंस रख रहा हूँ। इस पोर्शन को थोड़ा जूम कर लो आप। जूम करके अभी इसको सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करके ये जो बाहर का जो सर्कल है इसको सिलेक्ट करता हूँ। अभी जूम करने के बाद अभी आप समझो आपको कुछ मूवमेंट करना है बोले तो आपको क्या करना है, एन प्रेस करना है। एन प्रेस करने के बाद अभी जो ये बॉक्स प्लस मार्क के साथ जो बॉक्स आ रहा है, ये आपका स्क्रीन का साइज बता रहा है। जितना आपको मूवमेंट करना है उतना मूवमेंट करके फिर से आप क्लिक कर सकते हैं। ओके, उस पोर्शन पे वो आ जाता है। ओके, ये आपको समझ में आ गया। अभी इसको क्या है, इस पॉइंट को शिफ्ट के साथ लेता हूँ। इधर क्या है, आपको ध्यान इस तरफ देखना है। तो अभी देखो थोड़ा ऐसे उस सर्कल से भी थोड़ा अंदर लाता हूँ मैं, माइन्यूट लाना है, थोड़ा अंदर लेके आया। लाने के बाद अभी क्या है, इधर है स्मार्ट फिल टूल है, ये क्या है, स्मार्ट फिल टूल है, इसको लेता हूँ। इसको लेके आप क्या करो, इधर अंदर क्लिक कर दो। अभी स्मार्ट फिल से क्लिक करने से क्या हो गया, ये दूसरा कॉपी बन जाता है। ओके, ये आपको समझ में आ गया। अभी एक दूसरा कॉपी बन गया। तो अभी मैं ये जो कर्व पहले का जो बनाया हुआ था इसको मैं निकाल देता हूँ, डिलीट कर दिया मैंने। ओके, ये आपको समझ में आ गया। अभी इसको क्या है, थोड़ा कलर में थोड़ा लाइट कलर देता हूँ। सो इसमें थोड़ी देर तक आप होल्ड करो कलर में। सो आपको कौन सा कलर चाहिए वो कलर आप ऐसे दे सकते हैं। अभी थोड़ा लाइट कलर दे दिया मैंने। अभी जो ऊपर का जो सर्कल है, ये जो सर्कल है ऊपर का, इसको थोड़ा इससे भी थोड़ा डार्क दे देता हूँ। इसी में आप थोड़ा होल्ड करके रखो, होल्ड करके रख के इसमें थोड़ा डार्क कलर दे देता हूँ।
ओके, सो अभी ये दोनों क्या है, ऊपर है, इसको और इसको दोनों सर्कल ऐसे सिलेक्ट कर लो। सिलेक्ट करके शिफ्ट पेज डाउन बोलना है इसको, तो यानी नीचे गए। अभी ये दोनों ऑब्जेक्ट सिलेक्टेड है, तो आप माउस को क्या करो, अभी ये जो क्रॉस मार्क पे है इस पे आना है, आके आपको माउस राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने से क्या हो गया, वो लाइन्स रिमूव हो गए। ओके, ये आपको समझ में आ गया। इतना कलर देने के बाद अभी देखो ये glass के अंदर है वैसा लग रहा है। ओके, सो अभी इसको क्या है, अभी एक इधर क्या है, ऐसे एक स्ट्रिप जैसा लेता हूँ रेक्टेंगल टूल से। सो इन दोनों को ऐसे सिलेक्ट करो, सिलेक्ट करके सी बोलो। सी बोलने से क्या हो गया, विड्थ में सेंटर आ गया। थोड़ा ऐसे नीचे लेता हूँ इसको, और थोड़ा वाइड बनाना है तो ऐसे आप वाइड कर सकते हैं। अभी के लिए मैं क्या करता हूँ, इसको थोड़ा ऐसे वाइड ही रख, वाइड है अभी। सो इसको क्या है, अभी इसके विड्थ में सेंटर में है ये। सो इसको ऐसे अभी ऐसे लेता हूँ तो बीच में ऐसे स्नैप हो रहा है। स्नैप होने के बाद राइट क्लिक करना है। व्यू में क्या है, स्नैप टू ऑब्जेक्ट एक्टिव है, इसको ध्यान रखना है कि कभी भी ये एक्टिव रखना है। ओके, अभी जो बाहर का जो बाहर बड़ा बॉक्स है इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। अभी इस, इस बॉक्स को, इस स्ट्रिप को क्या है, कन्वर्ट टू कर्व करता हूँ, कंट्रोल क्यू बोल के। अभी shape tool से क्या है, इस लाइन को माउस राइट क्लिक करो आप, इस लाइन के ऊपर आके माउस को राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करके टू कर्व बोलो। अभी इसको क्या है, ऐसे बीच में क्लिक करके ऐसे ड्रैग कर लेता हूँ। अभी क्या हो गया, ऐसे कर्व बन गया। अभी इसको आप क्या करो, कंट्रोल के साथ जो लेफ्ट में जो सेंटर में पॉइंट है इस पॉइंट को लेता हूँ, कंट्रोल के साथ ऐसे लेंगे तो क्या हो रहा है, ऐसे फ्लिप हो रहा है। फ्लिप होने के बाद आपको क्या करना है, माउस को राइट क्लिक करना है। अभी इन दोनों को सिलेक्ट करके वेल्ड कर देता हूँ, यानी सिंगल ऑब्जेक्ट हो गया अभी ये। ओके, ये आपको समझ में आ गया। अब अगर आपको इसका हाइट और थोड़ा ज़्यादा कम चाहिए तो आप इधर इसे कर सकते हैं। ओके, इतना लेने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, इसको अभी एक ओवल देता हूँ, इधर एक ओवल शेप लेता हूँ। ओवल शेप लेके इसको, इसको आप क्या करो, सेंटर करो। सी बोलने से क्या हो गया, सेंटर हो गया। थोड़ा ऐसे ऊपर लेता हूँ। इसमें क्या करो, अभी शिफ्ट के साथ ऐसे अंदर ले लो थोड़ा, तो देखो शिफ्ट के साथ लेने से चारों तरफ से छोटा हो रहा है। इसको आके माउस राइट क्लिक करता हूँ। राइट क्लिक करने के बाद कंट्रोल के साथ ऐसे थोड़ा ऊपर ले लो आप, ऐसे एक स्टेप जैसा दिखता है, थोड़ा ऊपर लेके इन दोनों को सिलेक्ट करके आप क्या करो, वेल्ड करो। अभी देखो स्टेप जैसा लग रहा है अभी। सो इधर इसको भी सिलेक्ट करके इन दोनों को सिलेक्ट करके वेल्ड कर दो अभी। ये क्या है ऐसे, अभी देखो glass का जैसे ये है स्टैंड जैसा लग रहा है अभी ये। सो इन दोनों को सिलेक्ट करके इधर भी क्या करो आप, वेल्ड कर दो। जो बाहर का सर्कल है और बाहर का सर्कल और ये ऑब्जेक्ट सिलेक्ट करके वेल्ड करना है। ओके, ये आपको समझ में आ गया। सो इतना करने के बाद अभी क्या है, ये बहुत प्लेन लग रहा है, तो इसको एक क्या है, जैसे शैडो जैसा एक, एक क्रिएट करता हूँ। उसके लिए अभी क्या है, इधर बी स्प्लाइन करके एक टूल है, इसमें क्लिक करता हूँ। क्लिक करके थोड़ा आप इधर जूम कर लो, लेके आप इधर क्लिक करो। क्लिक करके ऐसे एक कर्व बनाता हूँ, ऐसे एक कर्व बन रहा है।
सो ऐसे लेके इसको क्या है, ऐसे थोड़ा थिकनेस मीडियम रखते हुए ऐसे लाता हूँ। इधर ला के फिर से जहाँ पे स्टार्टिंग पॉइंट था उधर क्लिक करता हूँ। फिर से इधर भी आप ऐसे क्लिक कर लो। क्लिक करके आपको जितना पोर्शन चाहिए उस पोर्शन को आप क्या करो, इसे सिलेक्ट कर लो ऐसे, तो जो थोड़ा शेडो जैसा दिखना चाहिए। अभी इसको सिलेक्ट करके अभी मैं क्या करता हूँ, एक लाइट कलर दे दो आप। देखिए आउटलाइन निकालना है बोले तो आप क्रॉस मार्क पे इधर क्या है, इधर क्रॉस मार्क पे आके माउस को राइट क्लिक करना है तो आउटलाइन निकल गया। तो इसको भी सिलेक्ट करता हूँ, इसको भी एक शेड दे देता हूँ। इसको थोड़ा मैंने डार्क रखा है, सो इस तरह आप रख सकते हैं। अभी देखो ऐसे रिफ्लेक्शन जैसा लग रहा है। आप क्या इसको बिटमैप कर सकते हैं, इसको सिलेक्ट करना है, बिटमैप में आके कन्वर्ट टू बिटमैप बोलना है। बोलने के बाद आप क्या करो, इसको अभी 300 है रेजोल्यूशन, ट्रांसपेरेंट एक्टिव रखना ज़रूरी है, एंटीलाइज भी एक्टिव रखो, रख के इसको ओके बोल दो। ओके बोलने के बाद अभी बिटमैप हो गया। अभी इसको क्या है, ब्लर बोलता हूँ, बिटमैप में आके ब्लर बोलना है, ब्लर में गिजन ब्लर लेता हूँ। लेके आप क्या करो, पहले इसको प्रीव्यू कर दो, प्रीव्यू लॉक करता हूँ तो प्रीव्यू आएगा। थोड़ा इसको स्प्रे क्या है बहुत ज़्यादा हो गया वो, इसको थोड़ा कम कर लेता हूँ मैं। अभी देखो जैसे स्प्रे जैसा अभी लग रहा है, अभी ठीक लग रहा है। ओके, इसको ओके बोलता हूँ। अभी उसी तरह इसको भी करना है। ओके, इसको भी क्या है, पहले कन्वर्ट बिटमैप बोलना है। सो एंटीलाइज को एक्टिव रखना है, ट्रांसपेरेंट, ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड एक्टिव रखना है, रेजोल्यूशन को 300 रखा है। अगर आप चाहे तो इसको आरजीबी रख सकते हैं, नहीं तो सी एम आई के रख सकते हैं। अगर आप ऑफसेट प्रिंटिंग वगैरह के लिए आप भेज रहे हो तो सी एम आई के रखना है। अगर आप लैब के लिए आप प्रिंट के लिए भेज रहे हो तो तब आरजीबी रख के इसको ओके बोलना है। ये आपको समझ में आ गया। इतना होने के बाद फिर से इसको क्या है, इधर बिटमैप में आके ब्लर बोलता हूँ, ब्लर में गेजियन ब्लर लेता हूँ, लेके इसको आप प्रीव्यू करो। जो लास्ट में जो था वही आ गया अभी। सो इसको कम ज़्यादा आप कर सकते हैं, थोड़ा ज़्यादा किया मैं अभी इसको इतना रख के अभी मैं क्या करता हूँ, इसको ओके बोल देता हूँ। देखो अभी ऐसे glass का ऐसे ये है वैसा लग रहा है। ओके, अभी इसमें आपको क्या करना है, अभी ये जो स्टैंड जैसा है, सो इसमें भी क्या है, ऐसे एक बीस प्लान लेता हूँ, लेके इधर क्या है ऐसे इस तरह क्या है ऐसे एक ये क्रिएट करता हूँ। क्रिएट करके ऐसे लाइट शेड दे देता हूँ, थोड़ा लाइट दे के आउटलाइन निकाल देता हूँ। ओके, ये आपको समझ में आ गया, वैसे ही रखता हूँ अभी मैं। ओके, अभी इसमें क्या है, थोड़ा और थोड़ा glass जैसा नहीं दिख रहा है, तो इसको टोटल glass जैसा करने के लिए अभी क्या है, फिर से इधर क्या है बीस प्लान ले लो आप, लेके इधर क्लिक करो, क्लिक करके ऐसे एक कर्व जैसा आ रहा है। सो इसको आप क्या करो, इधर लेके ऐसे लेता हूँ, इधर से आप क्या है इधर ऐसे ज्वाइन कर लो। तो इसको अभी एक वाइट कलर देता हूँ, वाइट कलर देके थोड़ा इस तरफ ले लो आप, लेके इसको ट्रांसपेरेंसी लेता हूँ। अभी ये क्या है, ट्रांसपेरेंसी टूल है। सो इसको क्लिक करके ऐसे ऐसे ड्रैग कर लो आप, तो ट्रांसपेरेंसी बन रहा है। सो इसको थोड़ा एंगल दे देता हूँ, ओके, आपको जो एंगल चाहिए उस एंगल पे आप रख सकते हैं। सो अभी देखो ऐसे शाइनिंग जैसा लग रहा है। इस पॉइंट को आप और थोड़ा ऐसे नज़दीक लाएंगे तो वाइट थोड़ा ज़्यादा होता है, तो ऐसे थोड़ा मीडियम रखता हूँ मैं। ऐसे रख के इसको क्या है ओके बोल दो आप। तो अभी देखो ऐसे glass का रिफ्लेक्शन जैसा लग रहा है। अगर इसका आउटलाइन है तो आउटलाइन आप क्या करो, इधर क्रॉस मार्क पे राइट क्लिक करो तो आउटलाइन निकल जाता है। अभी देखो टोटल आपको ऐसे glass जैसा दिख रहा है। अभी इसको मैं क्या करता हूँ और एक एक ऐसे, अभी ये तो इधर हो गया, इसको और एक एक ऐसे डुप्लीकेट करता हूँ। अभी इसमें लाइन आर्ट जैसा कुछ बनाना है बोले तो आपको क्या करना है, सो अभी जो ये जो शाइनिंग है इसको निकाल देता हूँ, ये जो शाइनिंग है इसको निकाल देता हूँ। निकाल के अभी मैं क्या करता हूँ, इसको ये जो अंदर का जो पोर्शन है इन दोनों को आप सिलेक्ट करो। सिलेक्ट करके ये जो ऑब्जेक्ट है इन दोनों को आप सिलेक्ट करना है। अभी ये ऊपर है इसलिए यही सिलेक्ट हो रहा है, इसको अभी मैं शिफ्ट पेज डाउन बोलता हूँ तो ऐसे नीचे गया। अभी इन दोनों को सिलेक्ट करो, सिलेक्ट करके माउस क्या है इधर राइट क्लिक करो तो लाइन आ गया। सो फिल निकाल देता हूँ, फिल को निकाल दिया मैंने। अभी इन सबको सिलेक्ट करो, सिलेक्ट करके आप क्या करो, अभी इधर Artistic मीडिया में आता हूँ। इधर क्या है फ्री हैंड टूल में Artistic media tool करके है, इसके अंदर आना है। आपके आके आप क्या है कौन सा भी आप ऐसे कौन सा भी एक शेप आप दे सकते हैं। इधर क्या है अलग अलग स्ट्रोक्स आ जाएंगे। सो बहुत सारे स्ट्रोक्स है, कौन सा भी स्ट्रोक आपको जो चाहिए वो आप दे सकते हैं। देखो अभी पूरा क्रिएटिव लगता है। इसमें आपको थिकनेस ज़्यादा कम आप कर सकते हैं। अभी सेवन एम एम है, इसको टेन एम एम बोलता हूँ तो इससे ज़्यादा कम आप कर सकते हैं। ओके, अभी ये ऐसा हो गया। अभी समझो इसमें आउटलाइन नहीं है, सो इसको इधर रखता हूँ। अगर अब विथ आउटलाइन आपको चाहिए तो इधर सब सिलेक्ट करके माउस को इधर राइट क्लिक करो ब्लैक में, तो विथ आउटलाइन आ गया है। ओके, ये टोटल क्या है ऐसे आर्टिस्टिक बन जाता है। ओके, ये आपको समझ में आ गया। ओके, इस तरह क्या है बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स आप क्रिएट कर सकते हैं। जैसे जैसे आपको shape tool में ग्रिप मिलता है वैसे वैसे आपका क्रिएटिविटी बढ़ जाता है। ओके, अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।